दोस्तों चेहरे पर लगाएं केसर का मास्क, नहीं पड़ेगी मेकप की जरूरत नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है पूरवी ब्यूटी और पैशन में इस चैनल पर हम आपके लेकर आते हैं आपके स्वास्त और सौंदर से जुड़ी बहुत सारी रोचक बातें तो सबसे पहले सबस्क्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन पर जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल जाएंगे जी हां दोस्तों, खुश्बू से भरफूर केसर का इस्तमाल खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है इसको इस्तमाल करने से त्वचा संबंधित कई समस्याये दूर होती है तवचा और बालों के लिए ये एक नायाब नुस्खा है इससे ना सिर्फ बालों की खुबसूरती बल्कि तवचा की रंगत को भी निखारा जा सकता है। केसर भारती रसोई का जरूरी हिस्सा है। इसकी खुश्बू और रंगत से किसी भी डिश का स्वात दोगुना हो जाता है। बेदात तवचा पाने के लिए सबसे पहले केसर से अच्छा उपाए है। ये एंटी-फंगल की तौर पर भी काम करता है। केसर को चेहरे पर लगाने से डेट स्किन हट जाती है। और साफ और चमकदार तवचास सामने आती है। ये आपकी स्किन टोन को प्राकरतिक तरीके से निखारता है। अगर आपके चेहरे पर पर आराम से इस्तमाल कर सकते हैं। चेहरे की रंगत निखारने के लिए केसर को अच्छी तरह मसल कर उसमें टी स्पून गुलाब जल और एक चमच चंदन पाउडर मिलाएं। इसे चेहरे पर लगाएं। सूखने के बाद इसे धो दें। ऐसा करने से चेहरे पर निखार आ करें ऐसा करके बालों की खुबसूरती बढ़ाई जा सकती है। दोस्तों केसर का जादधर इस्तमाल एशिया और यूरोप में किया जाता है। केसर काफी महगा होता है क्योंकि एक ग्राम केसर के लिए बहुत सारे फूलों का इस्तमाल किया जाता है। इसे उगाने में रेक्षाकरत मेहनत बहुत करनी पड़ती है। केसर को टोनर की रूप में भी इस्तमाल किया जा सकता है। गुलाब जल में चुटकी भर केसर मिलाएं इसे रोजाना चहरे पर स्प्रे करें। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो एक चथाई कब पानी में चुटकी भर केसर और धो टी स्पून मिल्क पाउडर मिलाकर पेस्ट बनाएं और इसे चहरे पर लगाएं इससे चहरे की ड्रायनस कम होगी और आपकी स्किन गोग करेगी तो दोस्तों ये थे कुछ आसान से नुस्खे जिन्हें आपकेसर से बना सकते हैं और अपने चहरे की चमक बढ़ा सकते हैं इसी तरह के और नुस्खों के लिए देखते रहें पूर्वी ब्यूटी एंड फैशन.